राजस्थान में इन दिनों हाई पॉलिटिकल ड्रामा थमने का नाम नहीं ले रहा है। कांग्रेस में सीएम पद को लेकर जारी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा। दरअसल खबर है कि सचिन पायलट को कमान सौंपने की आशंका के मद्देनजर अशोक गहलोत गुट के बयानवे विधायकों ने इस्तीफा सौंप दिया है। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। दरअसल राजस्थान में नए मुख्यमंत्री के चुनाव को लेकर बुलाई गई विधायक दल की बैठक से पहले ही खेल हो गया है। खबर है कि सचिन पायलट को प्रदेश की कमान सौंपने की आशंका के बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत समर्थक बयानवे विधायकों ने विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी को सामूहिक इस्तीफा सौंप दिया है। माना जा रहा है कि आला कमान पर दबाव बनाने के लिए गहलोत समर्थक विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है। मिली जानकारी के मुताबिक गहलोत गुट के ये सभी विधायक देर रात इस्तीफा देकर अपने अपने घर लौट गए। विधायकों के इस खेल से सचिन पायलट का सीएम बनना मुश्किल दिखाई दे रहा है। उधर खबर ये भी है कि गहलोत समर्थक विधायकों के इस रवैये से कांग्रेस आलाकमान खासा नाराज है। वही इतना ही नहीं, आलाकमान ने गहलोत और पायलट को दिल्ली तलब कर लिया है। बताया यह भी जा रहा है कि अशोक गहलोत और सचिन पायलट गुट के बीच सुलह नहीं होने की स्थिति में विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी को प्रदेश की कमान सौंपी जा सकती है। उधर सीएम पद को लेकर जारी इस घमासान पर गहलोत सरकार में कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने कहा कि वो गुस्से में है। वहीं सोनिया गांधी और राहुल गांधी को विधायकों की बातों को सुनना चाहिए। साथ ही उन लोगों में से किसी को मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहिए जिन्होंने विद्रोह किया था। हालांकि उन्होंने कहा कि ये कोई बगावत नहीं है, ये महज आलाकमान को संदेश देने का बस एक नया तरीका है। अब इस विषय पर आखिर आपकी क्या राय है, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।